Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello friends, welcome to exam trainer YouTube channel. Exam trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं आपके सामने आरआरबी और एनटीपीसी group d एग्जाम 2019 का ये फॉर्म फिल किया हुआ है हमने, और ये 2019 का एग्ज़ाम अभी भी आपका 2020 चल रहा है। अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि एग्ज़ाम कब तक होगा। अभी तो फ़िलहाल लॉकडाउन भी चल रहा है, तो लॉकडाउन के अंदर जो है आपका एग्ज़ाम तो होने वाला नहीं है। लॉकडाउन के बाद हो सकता है कभी डेट आ जाए, तो जब आएगा आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और आज हम आपके सामने लेकर आए मैथ्स के प्रैक्टिस टेस्ट सेवेंथ की। ये आपका मैथ्स का सातवां प्रैक्टिस टेस्ट है। इससे पहले छः वीडियोज़ अपलोड हो चुके हैं, उसे ज़रूर देखिए। बात करें हम क्वेश्चनों की, तो आपको क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेंगे, मतलब वही लैंग्वेज मिलेगा। और बात करें हम क्वेश्चनों की, तो क्वेश्चन आपके आते हैं थर्टी क्वेश्चन मैथ में भी आते हैं, और इसके अलावा हम आपको रीजनिंग भी पढ़ाते हैं, तो रीजनिंग के भी क्वेश्चन आपके जो है थर्टी क्वेश्चन आते हैं, तो रीजनिंग में भी आपको thirty out of thirty question करने हैं और मैथ्स में भी thirty out of thirty question करने हैं। यदि आपको thirty out of thirty question करने हैं तो आप हमारे इस Exam Trainer YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास इसे जरूर शेयर भी करें। बढ़ते हैं हम आज के क्वेश्चन की तरफ। आज का और क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले हम आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे इस थॉट ऑफ द डे से। क्या है हमारा थॉट ऑफ द डे? कि कभी भी मुश्किलों के आगे हार नहीं मानो, यानी कि कभी भी आपके सामने यदि मुश्किल आ जाए तो इस मुश्किल को जो है, इस मुश्किल से आपको आगे निकलना है, इससे हार नहीं मानना है, यानी इस मुश्किल को जो है जीत जाना, ठीक है ना। तो ये आप इस थॉट ऑफ द डे से जो हमने क्लास स्टार्ट करेंगे। और आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। क्वेश्चन आपके सामने है कि a number is doubled and nine is added, यानी एक संख्या को दोगुना करके उसमें नाइन जोड़ा जाता है। यदि परिणाम को तीन गुना कर दे तब वह संख्या पचहत्तर के बराबर होती है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। ध्यान से मेरी बात समझिए, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोला, क्या बोला जा रहा है कि क्वेश्चन में एक संख्या को दो गुना, दो गुना यानी कि टू एक्स संख्या एक्स है और इसको दो गुना किया जाए, दो गुना किया जाए, दो से गुणा कर लेंगे और इसमें यदि नाइन जोड़ा जाए, नाइन ऐड किया जाए, यह परिणाम जो आ रहा है इस परिणाम को तीन गुना कर दे, इस परिणाम को तीन गुना कर दे तो ये जो है सेवेंटी फाइव के बराबर हो जाएगा। तो ये आपका two x plus nine equal to three से सेवेंटी फाइव कट जाएगा, आपका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो two x is equal to twenty five minus nine, ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन। तो x is equal to sixteen by two, यानी कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। उम्मीद करते हैं ये छोटा सा सवाल जो है आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। इसका आंसर क्या होगा? सिंप्लीफाई यानी सरल करें। इस क्वेश्चन को कैसे हम सॉल्व करेंगे ध्यान से मेरी बात समझिएगा और बिल्कुल आसान से आप क्वेश्चन को समझ पाएंगे। अब ये देख रहे हैं 7.66 का स्क्वायर और माइनस टू पॉइंट थ्री फोर का स्क्वायर, तो आप यहाँ पे आप समझ सकते हैं ये आपका A square minus B square का फार्मूला है और इसमें जो है ए प्लस बी होता है और दूसरे कोष्टक में ए माइनस बी होता है। ये फार्मूला यूज़ करेंगे। उससे पहले आप देखें ऊपर 5.32, 5.32 यहाँ पे हम जो है कॉमन ले सकते हैं। 5.32 हमने कॉमन ले लिया तो ये आपका हो जाएगा 56 प्लस 44, फिर अपान ये आपका हो जाएगा ए प्लस बी यानी कि 7.66 प्लस 2.34 और दूसरे कोष्टक में हो जाएगा 7.66 माइनस 2.34, ये आपका हो जाएगा 2.34। उसके बाद आप देखें ध्यान से तो ऊपर वाला आपको 100 हो जाएगा, 56 और 44 को ऐड करेंगे, 44 को ऐड करेंगे तो आपका 100 हो जाएगा, यानी कि 5.32 इंटू छः चार दस के जीरो, पाँच चार नौ और एक दस हंड्रेड। और नीचे की बात करें तो नीचे आपका हो जाएगा 7.66 और 2.34। तो देखिए छः और चार दस के जीरो, छः तीन नौ एक दस के जीरो, तीन सात दो नौ और एक दस, यानी कि आपका हो जाएगा 10.00, ठीक है। और इस दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो सात दशमलव छः छः से दो दशमलव तीन चार माइनस करोगे तो सिक्स से फोर माइनस होगा टू हो जाएगा, सिक्स से थ्री माइनस करेंगे थ्री और सेवन से टू माइनस हो जाएगा तो फाइव, ये हो जाएगा फाइव पॉइंट थ्री टू। यहाँ से ये फाइव पॉइंट थ्री टू घट जाएगा। अब देखिए ये दस था तो ये आपको मिल जाएगा hundred upon ten, hundred upon ten मिलेगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी आपका राइट आंसर आ जाएगा टेन। और टेन किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सिंपल था, आप ये फार्मूला आप याद रखेंगे तो आपके लिए बहुत ही सवाल आसान हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात कर ले, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए और इसका भी आंसर आपको करने हैं। क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि three sets of English, mathematics and science books containing 336 यानी कि 336, 240 और छियानवे 96 books are respectively have to be stacked in such a way that all the books are stored subject wise। यानी अंग्रेजी, गणित तथा विज्ञान की किताबों के तीन सेट हैं। अंग्रेजी के सेट है 336, गणित के विज्ञान गणित के सेट है 240 और विज्ञान के हैं दो सौ छियानवे। इन किताबों को इस तरह से स्टेकों में लगाना है कि प्रत्येक स्टेक की ऊंचाई बराबर है और सभी किताबों के विषयवार ढंग से रखी गई हो, तो स्टेकों की संख्या कितनी है। तो सबसे पहले जो है हम इसका एच सी एफ लेते हैं, इसका 336 और 240, फिर आपका 96 का हम क्या करेंगे, एच सी एफ लेंगे। क्या करेंगे, एच सी एफ किसका किसका, 336 और फिर आपका 240 और फिर 96। एच सी एफ हमें लेना है तो देखिए आप एच सी एफ दो तरीकों से ले सकते हैं। आपका तरीका क्या है, आप जो है भाग विधि से ले सकते हो, यानी फैक्टर से भी ले सकते हो। 336 में आप किससे भाग करते हो, 96 सबसे छोटी वाली में भाग कर लो, और यहाँ से जो आप भाग करेंगे तो आपका ये जो एच सी एफ आएगा, ये जो भी आएगा आपका जो है इसका एच सी एफ आप इस तरीके से करते हो, फिर जो है जो भी आएगा जिससे भी आएगा तो ये लास्ट में हमारा 48 आएगा, 48। फिर 48 को जो है आप 240 से भाग करोगे तो ये भी कट जाएगा, इसका मतलब आपका आंसर आ जाएगा 48, ठीक है ना। यानी एच सी एफ आपका 48 आने वाला है, 48 आएगा। आप इस भाग विधि से करके देख लीजिएगा। इसका नाम होता है क्या, भाग विधि, भाग विधि, ठीक है। भाग विधि से आप जो है इसको कर सकते हैं। अब आइए थोड़ी सी हम ट्रिकी मेथड बताते हैं। ट्रिक क्या है, 336 से 240 माइनस करेंगे, 6 ये आपका हो जाएगा भाई, इन दोनों को माइनस करेंगे हम 6 हो जाएगा, और 3 में से 4 घटेगा, ये 13 में से 4 घटेगा 9 हो जाएगा, 3 में से 2 घटेगा नहीं घटेगा, ये आपका 96 होगा। इन दोनों का डिफरेंट, इन दोनों का डिफरेंट देखें, 240 से 96 माइनस करें, 240 से 96 माइनस कीजिए तो 10 में से 6 घटेगा 4 हो जाएगा, और ये आपका 13 में से 9 घटेगा 4, 44 हो जाएगा, सॉरी ये 144 हो जाएगा, 144 इन दोनों का डिफरेंट और ये आपका 96 डिफरेंट। अब तो हमें जो है इसका एच सी एफ बताना बहुत आसान है। तो अब जो है अब छोटा सा हमारा हो गया, केवल दो ही चीज़ हो गया। 144 में आप जो है 96 से भाग कीजिए तो 96 से भाग करेंगे यदि, तो ये कितना बार चला जाएगा, एक बार तो जाएगा ही जाएगा, 96 हो जाएगा, 14 में से 6 घटेगा 8, और ये फिर जो है आपका 13 में से 9 घटेगा 4, 48, और फिर 96, ये आपका हो जाएगा 2, 96 हमारा ये कट जाएगा, यानी कि लास्ट में किससे कटा, 48 से, तो आपका एच सी एफ जो होने वाला है ये आपका 48 होने वाला है, ठीक है ना। जब छोटा आपकी संख्या हो जाएगी तो आप आसानी से सवालों को सॉल्व कर लेंगे। ये आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। 48 आपका जो है क्या है, एच सी एफ है। 48 जब एच सी एफ है तो आप जो है क्या करेंगे, 46 आपका जब एच सी एफ है, देखिए किसका किसका हमने फिर से आपको बता दिया, 336, 240 और 96, इन दोनों को माइनस करेंगे तो 96 आएगा, ठीक है। और इन दोनों को हमने माइनस किया तो 144 आएगा, और 96 और 144 का एच सी एफ जो आएगा आप निकाल लीजिएगा 48 आएगा। अब 48 आएगा तो देखिए 48 का सेट बनेगा, तो 336 को जो है जब हम 48 से डिवाइड करेंगे तो ये आपका आएगा कितनी, ये आपका आएगा 7। उसके बाद जो है फिर हम 240 को यदि 48 से डिवाइड करेंगे तो ये आपका आएगा 5, और 96 को डिवाइड करेंगे 48 से तो ये आपका आएगा 2। मतलब छियानवे जो किताबें हैं विज्ञान की उनके दो सेट बनेंगे, जो मैथ की किताब है 240 उसके 48 से भाग करेंगे तो 5 सेट बनेगा, और जो 336 बुक है उसकी सेट जो है 7 बनेगी। तो टोटल मिलाकर कितने सेट होंगे, सात पाँच बारह और दो चौदह, यानी 14 आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की बात कर ले। अगला क्वेश्चन आपके सामने है रेशियो से।
ध्यान से देखिए, the students in three classes are in the ratio two ratio three ratio five, यानी यदि तीन कक्षाओं में छात्रों का अनुपात दो रेशियो तीन रेशियो पाँच है, यदि बीस छात्र प्रत्येक कक्षाओं में और आ जाए, यानी बीस बीस छात्र, इसमें भी बीस आएंगे, इसमें भी बीस, इसमें भी बीस, तो बीस छात्र प्रत्येक कक्षाओं में आ जाए तो अनुपात चार पाँच सात हो जाता है। ध्यान से मेरी बात समझिए, दो से चार हो जाएगा, तीन से दो से चार हो जाएगा, तीन से पाँच हो जाएगा और पाँच से सात हो जाएगा। ठीक है, तो दो से चार में अनुपात कितना हुआ, दो हुआ अंतर। तीन और पाँच का अनुपात कितना अंतर हुआ, दो हुआ, और पाँच और सात का अनुपात का अंतर कितना हुआ, दो हुआ। यानी सभी का अंतर सेम है, यानी दो, सभी का अंतर सेम है, तो दो का मतलब आपका बीस छात्र हो जाएगा। हर एक में दो दो का अंतर है, इसका मतलब ये बीस, दो का मतलब बीस, तो एक का मतलब आपका हो जाएगा दस। अब आपसे सवाल क्या पूछा था उसको देखिए और जल्दी से आंसर बता दीजिए क्या होगा। तो शुरुआत में कुल कितने छात्र थे, तो हम देखिए शुरुआती अनुपात कितना, दो तीन और फिर पाँच, तो two plus three plus five कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच पाँच दस, और एक यूनिट का मतलब टेन है, तो टेन यूनिट का मतलब आपका हंड्रेड हो जाएगा। तो पहले जो है छात्र कितने थे, सौ छात्र थे, यानी आपका right answer option number C. उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा, हंड्रेड छात्र। क्लियर हुआ। जब ये आपको अनुपात बराबर हो तभी आप ऐसे कर सकते, ठीक है। यदि अनुपात बराबर नहीं है तब आप क्या करेंगे, तब तो जो है आपको सारी चीज़ें अलग अलग करके समीकरण बना के जो है सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एक परीक्षा में यानी in exam examination A got 25% marks more than B. एक परीक्षा में ए को बी से 25% अधिक अंक प्राप्त हुए, बी को सी से 10% अंक कम प्राप्त हुए और सी को डी से 25% अंक अधिक प्राप्त हुए। यदि डी को 500 में से 320 अंक प्राप्त हुए हो तो ए को कितने अंक प्राप्त हुए। तो ध्यान से देखिए, डी को मिला कितना, 320 अंक, डी को मिला 320 अंक, ये जितना भी परसेंट होगा, जितना भी होगा। उसके बाद जो है सी को डी से 25 अंक अधिक मिला, 25% अधिक अंक मिला, तो सी को जो है डी से यानी कि 320 का, सॉरी ये सी को जो है आपका, सी को आपका जो है, सी को 320 का 25% अधिक अंक मिला, यानी कि 125 बटे में 100 मिलेगा, तो इसको हम कटा देंगे, पाँच पच्चीस पच्चीस और पच्चीस चौके सौ और चार बटे बत्तीस अस्सी, आठ पाँच चालीस, यानी कि फोर हंड्रेड हो जाएगा। सी को कितना मिला, फोर हंड्रेड, सी को फोर हंड्रेड मिला। अब कहा बी को सी से दस परसेंट कम अंक मिला, यानी बी को जब मिलेगा तो फोर हंड्रेड का नब्बे परसेंट ही मिलेगा, यानी नब्बे बटे सौ, भाई दस परसेंट कम का मतलब नब्बे बटे सौ, दस ये जीरो से जीरो खत्म, एक जीरो से एक जीरो खत्म, नच्चे को छत्तीस आपका तीन सौ साठ हो जाएगा, यानी बी को कितना मिला, थ्री सिक्सटी मिला। अब ये क्वेश्चन कहा कि ए को बी से 25 परसेंट अधिक अंक मिलता है, तो ए को बी से 25 परसेंट अधिक मतलब 360 का, 360 का और 25 का मतलब आप यहाँ पे देखिए ध्यान से, 25 परसेंट का मतलब होता है 25 बटे सौ, यानी कि एक बटे में चार, एक बटे चार जब ये प्लस कह रहा है तो आप कर सकते हो पाँच बटे चार डायरेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर हम लिख लें फाइव अपान फोर, तो इसको जो है आप पाँच चार नौ छत्तीस नब्बे, नौ पाँच पैंतालीस, चार सौ पचास अंक। कितना अंक मिला ए को, चार सौ पचास अंक, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। उम्मीद करते हैं ये समझ में आ गया होगा। आप नीचे से सॉल्व करते चलिए क्वेश्चन को, जितना मिला उसका जो है परसेंटेज उतना अधिक उतना कम कह रहा है तो आप सौ में उतना जोड़ लेंगे और फिर घटा लेंगे। लास्ट में हमने यहाँ पे फ्रैक्शन में चेंज करके आपको बता दिया आंसर, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि किसी वृत्त के अंदर बने वर्ग की भुजा ए रूट टू है यूनिट है, तो वृत्त की परिधि ज्ञात करें। ध्यान से मेरी बात समझिए, किसी वृत्त के अंदर बने वर्ग, एक वृत्त हम लेते हैं, एक वृत्त लेते हैं और इसके अंदर एक वर्ग बनाना है, ठीक है। एक अंदर इसके अंदर जो है एक वर्ग बनाना है जिसकी भुजाएं जो है क्या होंगी, सभी जगह बराबर होंगी। ये थोड़ा सा जो है सही से बन नहीं पा रहा है तो आप ध्यान से देखिएगा। ये स्क्वायर है एक और इसकी भुजाएं भाई स्क्वायर की भुजाएं बराबर होती है और एक ये वृत्त है, ठीक है। वर्ग की भुजा जो है ए रूट टू है, वर्ग की भुजा ए रूट टू है। ध्यान से मेरी बात समझिए, वर्ग की जो भुजा है, वर्ग की भुजा ए रूट टू, ठीक है, ए रूट टू है। उसके बाद आपसे क्या कहा गया, ध्यान से मेरी बात समझिए। अब इसमें आपको फाइंड करने हैं कि आपके क्या बताना है, वृत्त की परिधि बतानी है। तो वृत्त की परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर, वृत्त की परिधि का फार्मूला टू पाई आर होता है। तो सबसे पहले हम ये देखें, ये जो आपका ये सेंटर होगा वृत्त का, और यहाँ से ये जो रेखा है, चाहे ये रेखा जो है ये कहलाएगा वृत्त का व्यास, यानी कि वर्ग का विकर्ण बराबर वर्ग का विकर्ण बराबर वर्ग का विकर्ण बराबर वृत्त का व्यास। इसका वृत्त का व्यास। तो वृत्त का व्यास जो है क्या है, वृत्त का व्यास है आपका टू आर होता है, टू आर। हम पहले आर फाइंड कर ले क्योंकि वृत्त की परिधि आपको निकालना होगा तो टू पाई आर हमें चाहिए, आर हमें निकालना पड़ेगा। तो हम वृत्त का व्यास टू आर कर ले, वृत्त का व्यास है टू आर, तो to are is equal to यानी त्रिज्या का डबल होता है वृत्त का व्यास, to are is equal to वर्ग का विकर्ण, वर्ग का विकर्ण होता है भुजा गुणे करणी में दो, भुजा रूट टू इसका जो है वर्ग के विकर्ण का फार्मूला होता है। इसको हमने ऐसे, इसको हमने इधर कर लिया, दोनों को जो है इधर कर लिया इस साइड।
Two R is equal to भुजा का मान है A root two into root two हो जाएगा। अब रूट टू से रूट टू में इंटू कराएंगे तो टू आर is equal to ये हो जाएगा टू ए, टू से टू खत्म हो जाएगा, आर is equal to ए होगा, आर is equal to ए होगा। अब आपसे पूछा है कि वृत्त की परिधि बता दीजिए, तो दो टू पाई और आर के जगह पे ए रखना है, तो टू पाई ए यूनिट आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए आपको दिखाई दे रहा है। उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की बात कर ले। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और इसका भी आंसर आप बता दीजिए हमें क्या। ए और बी मिलकर किसी काम को आठ दिनों में करते हैं, बी और सी मिलकर उसी काम को दस दिनों में करते हैं, जबकि सी और ए मिलकर छः दिनों में काम को ख़त्म करते हैं। यदि तीनों एक साथ काम करें तो काम कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा। देखिए ए और बी जो है, ए और बी मिलकर जो है कितने दिन में, आठ दिन में। उसके बाद बी और सी दस दिन में, बी और सी दस दिन में, ठीक है, ए बी आठ दिन में, बी और सी दस दिन में, और सी तथा ए जो है मिलकर इस कार्य को छः दिन। तो यदि इनके हम ये देखें कि एक दिन का काम इनका जो है यदि आठ है तो ये टोटल जो है हम एलसीएम ले लेते हैं, टोटल यूनिट वर्क इन लोगों ने किया आठ दस और छः का जो एलसीएम होगा ये हो जाएगा आपका 120 यूनिट, यानी इन सभी ने मिलकर 120 यूनिट कार्य किया। अब आठ यूनिट यदि डेली करते हैं तो 120 दिन 120 यूनिट करने के लिए कितना समय लगेगा, तो आठ कमे आठ और आठ पच्चीस चालीस, पंद्रह दिन लगेगा, फिफ्टीन डेज लग जाएगा। उसके बाद दस वाले के बारह दिन लग जाएगा, ट्वेल्व डेज, और सिक्स वाले के जो है बीस दिन लग जाएगा, ठीक है, ये डेज और ट्वेंटी डेज, ये समझ में आ गया, बारह दिन और पंद्रह दिन और फिर बीस दिन, ये आपको कंफर्म हो गया। अब देखिए दोनों जब इनको सभी को ऐड किया जाए तो ये आपको मिलेगा two A plus B plus C, two A plus B plus C, ये आपका कितना हो जाएगा पंद्रह बारह और बीस, ये आपका हो जाएगा फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन हो जाएगा। तो A plus B plus C का एक दिन का जो कार्य होगा, ए प्लस कैपिटल ए लिख देते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो, A plus B plus C is equal to forty seven by two, forty seven by two, यानी कि ये दो जो है तीनों लोग मिलकर जो है किसी कार्य को forty seven by two days में एक दिन में करते हैं। एक दिन का कार्य इनका ये है, तो 120 यानी एक दिन में इतने यूनिट कार्य करते हैं, तो 120 यूनिट करने के लिए कितने समय की ज़रूरत होगी, तो जो टाइम अब लगेगा, जो टाइम अब लगेगा वो हो जाएगा 120 यूनिट अपॉन 47 बाई टू, 47 बाई टू हो जाएगा। अब ये हो जाएगा आपका 120 गुणे दो बटे में 47, तो 120 यानी कि बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस बट्टा फोर्टी, तो 240 अपॉन 47 को हम कैसे कर सकते हैं, इसका आप देखिए 47 किसके डेनोमिनेटर में है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं केवल सी ऑप्शन में है। इसका मतलब जो है five five upon forty seven आपका राइट आंसर हो जाएगा। इतने दिन में ये तीनों मिलेंगे तो कार्य को जो है समाप्त कर सकते हैं। तो right answer option number C correct answer होगा, five five upon forty seven. Clear है। अगले क्वेश्चन की हम बात कर ले। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, दो रेलगाड़ियों की चालों का अनुपात छः रेशियो सात है। दो रेलगाड़ी है जिनकी चाल का अनुपात जो है सिक्स रेशियो सेवन है। यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में चार घंटे में तीन सौ चौंसठ किलोमीटर जाती है तो दूसरी रेलगाड़ी की हम चाल निकाल सकते हैं। पहली रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए, तो पहले हम दूसरी रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कर लें। सेकेंड का स्पीड जो है, सेकेंड की स्पीड जो है क्या हो जाएगा, सेकेंड की स्पीड हो जाएगा दूरी बटे चाल, यानी कि तीन सौ चौंसठ बटे चार किलोमीटर प्रति घंटा। चार से ये कट जाएगा, चार नौ छत्तीस, चार एक में चार, इक्यानवे किलोमीटर प्रति घंटा। इसका मतलब ये सेवन वाला सेकेंड का है, तो सेवन का मतलब आपका सेवन का मतलब 91 किलोमीटर पर आवर, तो वन का मतलब 13 किलोमीटर पर आवर। अब आपसे पूछा कि पहली की चाल, तो पहली का सिक्स रेशियो था, तो सिक्स का मतलब क्या हो जाएगा, 78 किलोमीटर पर आवर इसका हो जाएगा right answer. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 78 किलोमीटर पर आवर। उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। क्लियर है इतनी बातें। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करके हमें आंसर बता दीजिए, इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन आपके सामने कि एक साहूकार फोर परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से धन उधार लेता है तथा चक्रवृद्धि ब्याज को वर्ष के अंत में लौटाता है। वह धनराशि को, जैसे कोई भी एक साहूकार है जो चार परसेंट ब्याज पर किसी से पैसा लेता है और उसे जो है वर्ष के अंत में, एक वर्ष के अंत में लौटा देता है। वह धनराशि को क्या करता है कि छः परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित होगा और उसे उधार दे देता है। मतलब किसी अन्य व्यक्ति को लेता है चार परसेंट पर, किसी अन्य को छः परसेंट पर देता है, लेकिन वो बोलता है कि हम जो है अर्धवार्षिक ब्याज लेंगे, यानी हर छमाही पे ब्याज लेंगे, तथा वर्ष के अंत में ही ब्याज लेता है। इस प्रकार प्रतिवर्ष वह एक सौ चार दशमलव पाँच रुपये यानी एक सौ चार रुपये पचास पैसे का लाभ प्राप्त करता है। तो उसके द्वारा उधार ली गई धनराशि क्या है? ध्यान से मेरी बात समझिए। यदि इस क्वेश्चन को आप समझ गए तो बिल्कुल आपके लिए ये सवाल आसान है। ध्यान ध्यान से समझिए। हम मान लेते हैं कि आर वन जो था उसका पहला जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था फोर था और चार परसेंट ही उसको ब्याज मिलेगा। अब दूसरे की बात करें, जब उसको देता है तो are to लिख लेते हैं जो परसेंटेज है, और ये सिक्स परसेंट था, लेकिन ये वार्षिक था, वार्षिक इसने बताया था। अब क्या कहा कि अर्धवार्षिक, तो are to जो होगा सिक्स बाई टू परसेंट जो है अर्धवार्षिक होगा, यानी कि क्षमा अर्धवार्षिक हो जाएगा। ये क्लियर हुआ।
जब ये अर्धवार्षिक होगा तो हम इसे कहेंगे थ्री परसेंट हो जाएगा अर्धवार्षिक। अच्छा, एक साल में कितने अर्धवार्षिक होते हैं? तो ये दो होते हैं। इसका मतलब यहाँ पर तो टाइम वन है, लेकिन यहाँ पर अब टाइम टी टू जो है दो छमाही हो जाएगा, दो अर्धवार्षिक हो जाएगा। अब देखिए फोर परसेंट का फोर परसेंट ही ब्याज इसको मिलेगा, भाई देना पड़ेगा फोर परसेंट ही, लेकिन यहाँ पर जो है थ्री दो बार दिया जाएगा, तो दो बार दिया जाएगा मतलब three plus three plus three into three by hundred से ऐसे भी कर सकते हो, या अभी आप आपको जो है डायरेक्ट बताएंगे इसका रोल, तो तीन तीन छः सिक्स प्लस और तीन के नौ जीरो पॉइंट जीरो नाइन यानी सिक्स पॉइंट जीरो नाइन परसेंट जो है ये ब्याज उससे लेगा। ब्याज किससे लेगा? जिसको दे रहा है उससे ब्याज लेगा सिक्स पॉइंट जीरो नाइन। अब इसको देना कितना है? फोर परसेंट ही, क्योंकि एक वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज दोनों बराबर होता है। अब इसका फ़ायदा कितना हुआ, परसेंटेज की बात करें, ये परसेंटेज आपका, अच्छा यहाँ पर आप समझ लीजिए ट्रिक क्या कहता है कि आप जो है ये तीन परसेंट है तो तीन परसेंट को आप डबल कर लो, थ्री टू जो सिक्स और जीरो पॉइंट नाइन इसका स्क्वायर करके जीरो पॉइंट नाइन इतना परसेंट वो ब्याज लेगा और देगा कितना, फोर परसेंट। तो दोनों में डिफरेंट कितना, four point zero nine minus six point zero nine minus four percent, दोनों में डिफरेंट कितना है, तो दोनों में डिफरेंट है टू पॉइंट जीरो नाइन परसेंट का। और टू पॉइंट जीरो नाइन का परसेंट का मतलब ही वो पैसा कितना बचत कर रहा है, वो एक सौ चार रुपया और पचास, एक सौ चार रुपया और पचास पैसा बचत कर रहा है। ठीक है, ये बात कंफर्म हो गई। तो अब देखिए यहाँ पर एक परसेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, एक सौ चार और ये फिफ्टी लिख ले, यहाँ पर आपका टू जीरो नाइन लिख ले। ध्यान से मेरी बात समझिए, हमने क्या कहा, ये पॉइंट जो है दो स्थान खिसका दिया, इसका भी दो स्थान यहाँ पे खिसका दिया, पॉइंट खत्म, परसेंटेज एक परसेंट हमने इसको कर लिया, पॉइंट खत्म। अब यहाँ पे देखिए हम इसको जो है क्या कर सकते हैं, पाँच से कटा सकते हैं, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच दूनी दस, यानी कि ये एक परसेंट का मान जो है पचास रुपया है, तो सौ परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा, सौ परसेंट का मतलब हो जाएगा फाइव फिफ्टी लिखकर दो जीरो और बढ़ाने पड़ेंगे, यानी पाँच हज़ार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया क्वेश्चन। ठीक है, एक बार और वीडियो को पॉज करके देखिएगा, बिल्कुल आपको जो है पॉज कर लीजिए, फिर सॉल्व कीजिए और फिर जो है दोबारा जो है इसको बैक करके देखिएगा, बिल्कुल आपको जो है समझ में आ जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात कर ले। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको करने हैं। जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा। व्यापारी ने एक सामान खरीदा और उसे पाँच प्रतिशत हानि पर बेचा। यदि वह सामान को दस प्रतिशत कम मूल्य पर खरीदता और तैंतीस रुपये अधिक मूल्य पर बेचता तो उसे तीस प्रतिशत का लाभ होता, तो सामान का लागत मूल्य ज्ञात करें। ध्यान से मेरी बात समझिए, कोई व्यापारी है, मान लेते हैं वो सौ रुपये में किताब खरीदा है, चाहे कुछ भी खरीदा हो, पाँच परसेंट हानि पर, यानी उसका सीपी हमने माना, लेट सीपी हमने माना, यहाँ पे लिख दे रहे हैं सीपी माना सौ रुपये है, तो उसका जब एसपी होगा जो वो हो जाएगा एक सौ, सॉरी ये नाइन्टी फाइव रुपीज़ हो जाएगा, क्योंकि पाँच परसेंट हानि पर बेचा है। यदि वह सामान को दस परसेंट कम मूल्य पर खरीदता है, यानी सौ रुपये में खरीद रहा है, अब जो है न्यू जो सीपी है उसकी न्यू सीपी, नई सीपी वो हो जाएगी नब्बे रुपया, क्योंकि दस परसेंट कम पे खरीदता और तैंतीस रुपया अधिक मूल्य पर बेचता। नब्बे रुपये में खरीदता और तैंतीस रुपया जो है क्या करता, तैंतीस रुपया अधिक मूल्य पर बेचता, तैंतीस रुपया अधिक मूल्य पर बेचता तो उसे तीस परसेंट का लाभ होता। लाभ परसेंटेज इस पे होगा तो तैंतीस परसेंट का, तीस परसेंट का लाभ होगा, तो नब्बे का यहाँ पर आप लिख सकते हैं प्लस थर्टी, तो जो प्लस थर्टी परसेंट, तो ये जो आपका इसका एसपी जो बन के आएगा तो नब्बे का हो जाएगा, नाइन्टी का हो जाएगा वन थर्टी परसेंट, वन थर्टी यानी कि जीरो से जीरो खत्म, तेरह नवा एक सौ सत्रह हो जाएगा। यहाँ पर आप जो है इसे चाहे तो इस नाइन्टी को हटा दीजिए, हमने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर हो जाएगा एक सौ सत्रह रुपये में सेल करेगा, एक सौ सत्रह रुपये में भाई नब्बे रुपये खरीद कर लाएगा, तीस परसेंट का फ़ायदा हो रहा है तो वो एक सौ सत्रह में बेचेगा, एक सौ सत्रह में बेचेगा, ये कंफर्म हो गया, ठीक है, एक सौ सत्रह में बेचेगा। अब पहले बेच रहा था पंचानवे में और अब बेच रहा है एक सौ सत्रह में, लेकिन इसने कहा कि वो जब ऐसा करता है तो तैंतीस रुपये अधिक मूल्य पर बेचता है। तो हमारे हिसाब से ये कितना हुआ, कितने अधिक, पंचानवे में पहले बेच रहा था, अब एक सौ सत्रह में बेच रहा है, तो ये पाँच और सत्रह बाईस हो जाएगा सीधे सीधे, ट्वेंटी टू हमारे हिसाब से हुआ और प्रश्न के हिसाब से थर्टी थ्री था, ठीक है ना, यही तो था हमारे हिसाब से ट्वेंटी टू और प्रश्न के हिसाब से थर्टी थ्री, तो हमारे हिसाब से दो और प्रश्न के हिसाब से थ्री, यानी कि हमारे हिसाब से यदि दो रुपये का फ़ायदा हो रहा है, दो रुपये अधिक है, तो प्रश्न में तीन का हिसाब से तीन का अधिक है। तो आपसे कहा तो सामान का लागत मूल्य ज्ञात करें, तो सामान का लागत मूल्य ज्ञात करें, तो हम दो यूनिट का मतलब थ्री निकाल लिए, तो हमें हंड्रेड यूनिट बताना है, हमने माना था हंड्रेड, तो इसमें पचास से इंटू करना पड़ेगा तब हमारा हंड्रेड आ जाएगा। तो भाई इसमें भी ये प्रश्न का है, इसमें भी हमें पचास से फिफ्टी से इंटू करना पड़ेगा, तो पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा आपका एक सौ पचास यूनिट, यानी इसका हमारे हंड्रेड का मतलब इसका हो जाएगा वन फिफ्टी, तो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए एक बार और इसे सॉल्व कर लेते हैं, ध्यान से देखिए। व्यापारी ने एक सामान को हमने माना जो है सीपी कितना है, हंड्रेड है, तो इसका जो सेलिंग प्राइस है एसपी है वो पाँच परसेंट हानि पर है तो नाइन्टी फाइव हो गया। दस परसेंट कम पे खरीदता है तो ये आपका हो जाएगा नब्बे, और जब ये तीस परसेंट लाभ पर बेचता है, तीस परसेंट लाभ पर, तो ये मिलके आ जाएगा एक सौ सत्रह रुपया, ठीक है, एक सौ सत्रह रुपया। अब यहाँ पे डिफरेंट कितने का, हमारे हिसाब से बाईस और प्रश्न के हिसाब से इसने कहा कि तैंतीस का, तो हमारे हिसाब से दो और इसका प्रश्न के हिसाब से तीन, हमें बनाना पड़ेगा सौ, क्योंकि हमने सौ माना था, तो ये पचास से गुणा करना पड़ेगा, इधर भी फिफ्टी से गुणा करेंगे तो पचास दूनी का सौ ये तो बन जाएगा, और ये पाँच तीन पंद्रह डेढ़ सौ हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C one fifty. Clear है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से बीस वर्ष में स्वयं की तीन गुनी हो जाती है, तो कितने वर्षों में उसी साधारण ब्याज की दर से स्वयं का दोगुना हो जाएगा। इसके लिए आप फार्मूला याद रखें, बिल्कुल आसान सा फार्मूला है, N one minus one upon T one और N two minus one upon T two, ठीक है। ये याद रखेंगे, आपके लिए सवाल आसान हो जाएगा। ये आपका टी टू है, ठीक है। ध्यान से एन वन मतलब पहले कितना गुना हुआ, तीन गुना हुआ, तो थ्री माइनस वन अपान कितने साल में, तो बीस वर्ष में, यहाँ पे बीस लिख दिया हमने। एन टू आपका दो गुना कह रहा है तो दो माइनस एक, और टी टू आपसे पूछा जा रहा है, तो ध्यान से देखिए ये आपका हो जाएगा दो बटे में बीस और equal to one upon T two, दो से बीस खत्म हो जाएगा, then ten होगा, यानी कि T two is equal to ten years आपका राइट आंसर है। यानी कि टी टू का मतलब है दस वर्ष में आपका वो जो है दोगुना हो जाएगा पैसा, तो right answer option number B. अगले क्वेश्चन की बात कर ले, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए और इसका भी आंसर आपको करने हैं। तो सबसे पहले ये जो भी रेशियो दिया गया है ए बी सी डी का रेशियो आपको फाइंड करना है। तो जितने भी रेशियो फ्रैक्शन में है सबसे पहले इनको जो है हम साधारण में चेंज करेंगे। तो साधारण में चेंज करने का रूल बस यही है कि आप ए रेशियो बी को इन दोनों का हर का एलसीएम करके या तिर्यक गुणा करके आप कर सकते हो, ठीक है। तो आप जो है एलसीएम ही ले लो, आठ एलसीएम आएगा तो आठ से ऊपर भी गुणा होगा और आठ से इसमें भी गुणा होगा, ठीक है। तो दो से आठ जब गुणा हो जाएगा तो आठ एक में आठ यानी ये चार हो जाएगा, फोर हो जाएगा और ये आपका केवल थ्री बचेगा, एट से एट डिवाइड हो जाएगा। फिर बी रेशियो सी की बात कर ले हम, तो बी रेशियो सी नाइन है तो यहाँ पर नाइन से इंटू होगा और यहाँ पर भी नाइन से इंटू होगा, तो तीन से नाइन को कटा देंगे, ये हो जाएगा आपका तीन, थ्री थ्री जा नाइन और ये आपका हो जाएगा फाइव। उसके बाद सी और डी की बात करें तो छः और चार, छः और चार का एलसीएम होगा आपका बारह, तो इसमें भी ट्वेल्व से इंटू होगा और यहाँ पर भी ट्वेल्व से इंटू होगा। छः से भाग करेंगे तो सी और डी का जो रेशियो आएगा, छः से आपने इंटू किया किसमें, ट्वेल्व में, तो ये छः से बारह कट जाएगा दो बार में और पाँच दूनी दस हो जाएगा। उसके बाद इसको चार तीन बारह तो तीन तीन थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा। ये आपको मिल गया क्या, ध्यान से देखिए, ए और बी का जो अनुपात मिला आपको, ए और बी का अनुपात मिला फोर रेशियो थ्री, ठीक है। बी और सी का जो अनुपात मिला ये मिला थ्री रेशियो फाइव, और सी रेशियो डी का जो अनुपात मिला, सी रेशियो डी का जो अनुपात मिला ये आपका टेन रेशियो नाइन मिला। अब यहाँ पर हम देखिए हमें बताना क्या है, A ratio B ratio C ratio D, ये बताना है, सारी चीज़ें। अब देखिए ध्यान से क्या होगा, ए और बी, बी और सी, तो बी का ये थ्री थ्री है तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं four ratio three ratio five. भाई बी का जब समान है तो हम लिख सकते हैं ऐसे डायरेक्ट। अब बचा आपका डी, तो डी को लिख लें यहाँ पर टेन और नाइन। अब देखिए ध्यान से मेरी बात समझिए, यहाँ पर सी फाइव है, यहाँ पर टेन है, यहाँ पर सी फाइव है, यहाँ पर टेन है, तो आप इस सी को भी टेन कैसे बना सकते हो, क्योंकि बराबर हो जाएगा, तो हमें टू से इंटू करना पड़ेगा। टू से इंटू कर लीजिए, बस आपका काम हो गया। डायरेक्ट यहाँ पर लिख लीजिए चार का डबल आठ और तीन का डबल छः, पाँच का डबल दस, तो सी का दस हो ही गया और ये डी नाइन तो होगा ही होगा। तो आपका जो रेशियो आएगा सभी का मिक्स करके एट सिक्स टेन नाइन, जो कि आपका राइट आंसर दे देगा ऑप्शन नंबर।
C correct answer. उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ध्यान से देखिए। और अगला क्वेश्चन है कि Bhuvanesh sells two tape records at the same price, यानी कि भुवनेश ने दो टेप रिकॉर्डर समान कीमत पर बेचता है, यानी कि इसमें एसपी जो है बराबर है, सेलिंग प्राइस जो है दोनों की समान है। पहले टेप रिकॉर्डर पर उसे 10% का लाभ होता है तथा दूसरे टेप रिकॉर्डर पर उसे जो है क्या होता है, 10% की हानि होती है। तो इस सौदे में प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करें। तो ध्यान से सुनिए मेरी बात, यदि एसपी बराबर हो, सेलिंग प्राइस दो वस्तुओं का बराबर हो और एक पर जो है लाभ हो और ये दूसरे पर हानि हो, तो इस स्थिति में इसका रिजल्ट निकल के आएगा हमेशा हानि होगा। और ये हानि कितने होता है, ये होता है एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट की हानि होती है, ठीक है। इसका मतलब 10 का स्क्वायर बटे में 100, ये हो जाएगा 100 अपॉन 100 और ये हो जाएगा आपका 1, यानी 1% का क्या हो जाएगा, लॉस होगा, जो कि right answer option number B, 1% का लॉस हो जाएगा, इसका right answer option number B. ये आप याद रखिए इस पैटर्न को, यदि विक्रय मूल्य समान है, एसपी बराबर हो, तो एक पर लाभ और दूसरे पर हानि हो और ये परसेंटेज बराबर हो, तो एक एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट की हानि होगी। अच्छा, यदि परसेंटेज बराबर नहीं हो तब क्या करेंगे, तो परसेंटेज बराबर नहीं हो तो आप x plus y plus X Y upon hundred formula use कर लेंगे। यहाँ पर क्या होगा, यदि प्लस के लिए आप प्लस साइन लिखते हैं तो ये आपका प्रॉफिट हो जाएगा और माइनस लिखते हैं तो ये आपका लॉस हो जाएगा। ये आप याद रखेंगे। लास्ट में जो रिजल्ट आएगा, यदि माइनस में आता है तो लॉस है और प्लस में आता है तो प्रॉफिट है। इसको आप जो है नोट डाउन कर लीजिए और इसको जो है ऐसे ही करेंगे, ठीक है, जब एसपी बराबर हो दो वस्तुओं का। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है द एलिमिनेशन ऑफ थीटा, यानी x cos theta minus y sine theta is equal to two और x sine theta plus y cos theta is equal to four में से थीटा हटाने पर कौन सा कथन जो है क्या होगा, सत्य होगा। तो क्या होगा, थीटा हटेगा कैसे, ध्यान से देखिए। अब आपको जो है इसमें करना होगा कि दोनों को स्क्वायर करके स्क्वायर करके दोनों को एक साथ ऐड करना होगा। दोनों को स्क्वायर करके दोनों को क्या करना होगा, दोनों को जो है एक साथ ऐड करना होगा। तो हम स्क्वायर करें, यहाँ पर ये आपका स्क्वायर कर रहे हैं और यहाँ पर टू का स्क्वायर, फिर यहाँ पर एक्स साइन थीटा इसको स्क्वायर और फिर फोर का स्क्वायर, तो ऐड करेंगे। तो आइए हम एक बार जो है इसे सॉल्व कर लेते हैं। हम ये आपको निकल के आएगा x square cos square theta minus y square sine square theta sine square theta, फिर ये minus two x y sine theta into cos theta, sine theta into cos theta. उसके बाद जो है ये प्लस करना है, इसको जोड़ना है, तो ये प्लस लिखेंगे हम एक्स साइन थीटा, फिर वही चीज़ आपका आएगा x square sine square theta plus y square, अब हो जाएगा ये कास स्क्वायर थीटा और ये प्लस है तो प्लस हो जाएगा two sine theta, sorry two थोड़ा सा और इसको आगे लिखते हैं, plus two x y sine theta into cos theta, ये हो जाएगा पूरा होल स्क्वायर। हमने इसको और इसको स्क्वायर करके जोड़ दिया और जो बराबर के लेफ्ट राइट साइड में है उनको एक साथ, तो दो का स्क्वायर चार हो जाएगा और चार का स्क्वायर हो जाएगा आपका सोलह। ये हमने कर लिया। अब देखिए minus two x y sine theta और plus two x y sine theta cut जाएगा। हम देखिए x square cos square theta और ये minus y square sine square theta है, सॉरी यहाँ पर ये आपका प्लस होता है, x a square plus b square minus two a b होता है, ठीक है। अब देखिए एक्स वाले को साथ एक्स में ये एक्स स्क्वायर यदि कॉमन ले लेते हैं हम, एक्स स्क्वायर कॉमन, तो आपका हो जाएगा साइन स्क्वायर को पहले लिख ले, sine square theta plus cos square theta, cos square theta, ठीक है। उसके बाद हम वाई स्क्वायर कॉमन ले ले, वाई स्क्वायर, तो यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा sine square theta plus cos square theta, ये मिल जाएगा और इक्वल टू सोलह चार बीस हो जाएगा। अब देखिए ये आपका वन हो जाता है और ये भी आपका वन होता है, sine square theta plus cos square theta का मान वन होता है, तो x square plus y square is equal to आपका हो जाएगा ट्वेंटी, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। सिर्फ स्क्वायर करना है दोनों तरफ और स्क्वायर करके ऐड कर देना, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, फाइंड द वैल्यू ऑफ जो है आपका रूट के अंदर दिया टू फोर एट, फिर प्लस रूट फिफ्टी टू और फिर plus one forty four. One forty four का आप स्क्वायर रूट निकालोगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, फिफ्टी टू और plus twelve, fifty two plus twelve आपका कितना हो जाएगा, रूट के अंदर हो जाएगा आपका टू टू फोर और ये फाइव वन सिक्स, तो इसका एट हो जाएगा, यानी यहाँ तक आपका यदि रूट हटता है तो ये आपका एट हो जाएगा। अब अंडर रूट में टू फोर्टी एट है और प्लस एट ऐड कर ले, एट ऐड कर ले तो ये आपका हो जाएगा कितना, आठ आठ सोलह के छः चार एक पाँच टू, तो दो सौ छप्पन किसका होता है, ये आपका होता है सिक्सटीन का, लेकिन इससे पहले रूट है तो रूट है, इसका मतलब ये आपका प्लस माइनस सिक्सटीन होगा, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की बात कर ले, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि एक पाइप किसी टंकी को पाँच घंटे में भर सकता है तथा और उसी टंकी को कोई दूसरा पाइप चार घंटों में खाली कर सकता है। यदि टंकी पूर्णतया भरी हो और दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटे में खाली हो जाएगी। ध्यान से देखिए, पाँच चार घंटे में ही खाली कर सकती है और ये भरने वाला पाँच घंटे में भरेगा, तो जाहिर सी बात है कि जिस खाली करने वाले की क्षमता ज़्यादा है। अब टंकी जो है पूर्णतया भरी हो और दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाए तो टंकी कितने देर में खाली हो जाएगी, यानी कि इसमें दो लोग काम कर रहे हैं, एक भरने वाला और एक खाली करने वाला। तो जैसे दो लोग काम करेंगे तो एक प्लस होता है और एक माइनस होता है। तो दो लोगों के लिए हमने आपको एक फार्मूला बताया, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई या माइनस वाई। तो यदि दोनों जो है भरने वाले हैं तो प्लस हो जाएगा, दोनों खाली करने वाले हैं तो भी प्लस होगा, लेकिन एक खाली करने वाला एक भरने वाला तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर साइन माइनस रखेंगे, एक्स वाई तो लिखना ही है, फोर इंटू फाइव। अब ये क्या हो जाएगा, फाइव माइनस फोर हो जाएगा, बड़े वाले में से छोटे वाले को हटाएंगे, फाइव माइनस फोर तो ये हो जाएगा पाँचों के बीस बटा एक, यानी कि फिर बीस ही होगा। बीस घंटे में ये जो है क्या करेंगे, बीस घंटे में उस टंकी को खाली कर देगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर।
उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की बात कर ले। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि एक नाव धारा की दिशा में दो घंटे में 20 किलोमीटर की दूरी तय करता है, जबकि इतनी ही दूरी वह धारा के प्रतिकूल दिशा में पाँच घंटे में तय करता है। धारा की दिशा में चाल हम निकाल सकते हैं, धारा की दिशा में चाल निकाल सकते हैं, नाव की चाल, धारा की दिशा में नाव की चाल, धारा की दिशा में, धारा की दिशा में नाव की चाल हम निकाल सकते हैं। धारा की दिशा में नाव की चाल, नाव की जो स्पीड है, नाव की चाल क्या हो जाएगी भाई, दूरी बटा समय। दूरी कितना है, 20 किलोमीटर है, 20 किलोमीटर जाता है दो के स्पीड से, तो ये हो जाएगा 10 किलोमीटर प्रति घंटा। इसमें क्या क्या शामिल है, धारा भी शामिल है और नाव के भी स्पीड शामिल है, दोनों की स्पीड शामिल है। जबकि इतनी ही दूरी यानी कि वही 20 किलोमीटर की दूरी अब धारा की विपरीत की दिशा में, विपरीत दिशा में जो है, विपरीत दिशा में, धारा की विपरीत दिशा में, धारा की विपरीत दिशा, यहाँ पे सिर्फ विपरीत लिखते हैं, विपरीत चाल, विपरीत दिशा में नाव की चाल ये दिया है पाँच घंटे में तय करती है, तो बीस बटे फाइव लिखेंगे तो ये आपका हो जाएगा फोर किलोमीटर पर आवर। अब यहाँ पे आपको ट्रिक याद रखना है, देखिए इसमें दोनों शामिल है और इसमें भी दोनों शामिल है, इसमें दोनों को जोड़ के दिया गया है, इसमें दोनों को घटा के दिया गया है। जब भी आपको इस तरीके से मिले, यानी x प्लस वाई, हम मान लें नाव जो है x है और धारा y है, x प्लस वाई दस किलोमीटर आ रहा है और x आपका नाव और धारा माइनस कर ले हम, तो इसका जो है स्पीड जो है यानी विपरीत में चलेगा, तो भाई नाव तभी आगे जाएगी जब नाव का स्पीड अधिक हो, तो ये आपका दिया है फोर। अब देखिए जब भी इस तरीके से आपको एक क्वेश्चन मिल जाए, कभी दोनों को जोड़ के दे दिया जाए, दोनों को घटा के दे दिया जाए, तो आपसे जब कभी भी आपसे x का मान पूछे, यानी जो बड़ा वाला है उसका मान पूछे, तो x is equal to सीधे सीधे आप टेन प्लस फोर कीजिए और अपान टू कर लीजिए, तो चौदह बटे में दो कर लेंगे, ये हो जाएगा आपका सेवन, सेवन किलोमीटर पर आवर किसका हो जाएगा, नाव की चाल। और यदि धारा की चाल पूछे यानी y का मान पूछे तो भाई y छोटा है, ठीक है, क्योंकि y को माइनस किया गया है, तो दस को चार घटा लेंगे, इन दोनों को घटाएंगे और फिर दो से भाग करेंगे। देखिए बड़ा जो मान निकालना होगा आप दोनों को जोड़कर दो से भाग कर दो, और जब छोटा मान निकालना होगा तो दोनों को घटा कर दो से भाग कर लो, तो ये हो जाएगा छः बटे दो और छः बटे दो यानी कि यहाँ पर हो जाएगा आपका थ्री। तो थ्री आपसे नहीं पूछा है, ये नाव ये धारा थी, ये धारा का नहीं पूछा है आपसे, शांत जल में नाव की चाल यानी सिर्फ नाव की चाल, तो आपका राइट आंसर है option number A seven kilometre per hour. बिल्कुल सही है, समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, इसका भी आंसर आप बता दीजिए जल्दी से क्या होगा। A dealer offers a discount of ten percent, यानी एक व्यापारी एक वस्तु के अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट देने के बाद भी बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। तो यदि वस्तु का अंकित मूल्य आठ सौ रुपये है तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। ध्यान से देखिए, दो टाइप के इसको जो है दो तरीकों से सॉल्व कर सकते हैं, ध्यान से मेरी बात समझिए। पहले आप बेसिक तरीका मान लें, हम मान लें सीपी हमारा जो है कितना है, एक्स रुपया है।
एक्स रुपया है तो जो एसपी बनेगा ये बनेगा 20 परसेंट का लाभ कमाता है, तो एसपी जो है ये एसपी ये आपका एक्स का कितना 20 परसेंट का होता है वन अपॉन फाइव, यानी कि सिक्स बाई फाइव हो जाएगा, सिक्स एक्स अपॉन फाइव रुपये में सेलिंग है, ठीक है ना। उसके बाद जो है इसने कहा कि वस्तु का अंकित मूल्य एट हंड्रेड है, आठ सौ रुपये, आठ सौ रुपये को दस परसेंट के छूट पर बेचा गया है, तो आठ सौ को दस परसेंट छूट पे तो यही सेलिंग प्राइस होगा, यानी कि six x upon five is equal to selling price हमने निकाल लिया था। उसके बाद जो है अब ये आठ सौ रुपये का दस परसेंट यानी कि ये आपका जो है एक बटे दस होता है, तो ये हो जाएगा नौ बटा दस क्योंकि छूट देना है, जीरो से जीरो खत्म, ये हो जाएगा आपका कितना नौ बटे बहत्तर सात सौ बीस रुपये, यानी एक्स इज इक्वल टू सात सौ बीस गुणे पाँच और बटे में छः, तो ये बारह छक्के बहत्तर एक सौ बीस और बारह पच्चीस साठ, छः हज़ार रुपया आपका राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी छः सौ रुपया हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छः सौ रुपया। भाई यहाँ पे तीन ही जीरो होगा, यहाँ पे हमने जो है छः हज़ार नहीं लिखे हैं, यहाँ पे बारह पच्चीस साठ, ये जो है आपका क्या हो जाएगा, ध्यान से मेरी बात समझिए, यहाँ पे जो है कुछ मिस्टेक हो रहा है। देखिए यहाँ पे सिक्स एक्स अपन फाइव ये ठीक है, एट हंड्रेड रुपये यदि है तो नाइन अपन टेन हो जाएगा, एक जीरो खत्म, नौ अट्ठे बहत्तर सात सौ बीस रुपया, सात सौ बीस का ये पाँच ऊपर चला जाएगा, छः नीचे आ जाएगा, तो छः को हम बारह छक्के बहत्तर एक सौ बीस गुणे पाँच तो बारह पच्चीस साठ ही होगा, यानी छः सौ रुपया हो जाएगा। ये समझ में आ गया, छः सौ रुपया इसका जो है क्या हो जाएगा, ये वस्तु का सीपी हो जाएगा। अब आइए सेकेंड मेथड की बात करते हैं। सेकेंड मेथड क्या है? सेकेंड मेथड है कि आप जो है सीपी रेशियो एमआरपी निकाल लेंगे तो आपके लिए सवाल आसान। सीपी रेशियो एमआरपी क्या होता है कि जो प्रॉफिट होता है वो एमआरपी में जोड़ेंगे और जो जो आपका डिस्काउंट होता है वो सीपी से घटाएंगे। तो सीपी को हम 100 मान लें, सीपी को 100 और ये 100 मान के ही होता है, 100% यदि सीपी हो और आपका 10% छूट, तो इसी में 10% छूट कर देंगे हम। और एमआरपी जो है आपका एमआरपी जो भी दिया हो तो 100 इसको भी मानेंगे, एमआरपी 100 और इसमें प्रॉफिट जो हो रहा है उसको ऐड कर लेंगे, ये हो जाएगा 90 और ये हो जाएगा 120, यानी इसका जो रेशियो आएगा 30 से हम कटा सकते हैं, तीस तीन नब्बे और तीन सौ के बारह, तीन रेशियो चार आएगा। सीपी और एमआरपी का रेशियो जो है थ्री रेशियो फोर होगा। अब देखिए फोर की वैल्यू दे दिया है, फोर का मतलब इसने कहा कि आठ सौ रुपया है, तो फोर यानी एक का मतलब आपका टू हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा, एक का मतलब दो सौ रुपये है, तो आपसे बताना है एमआरपी ये सीपी बताना है, तो थ्री बता देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो थ्री का मतलब हो जाएगा तीन दूनी का छः सौ रुपया, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो एक बार आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और इस Exam Trainer YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करके आंसर बता दीजिए। इसका आंसर क्या होगा। एक आदमी के पास पच्चीस रुपया प्रति लीटर वाला रसायन है।
क्या है, एक आदमी के पास जो है पच्चीस रुपये प्रति लीटर वाला रसायन है और किसी अनुपात में पानी, किस अनुपात में पानी को रसायन से मिलाया जाए ताकि मिश्रण को बीस रुपये प्रति लीटर बेचने पर भी पच्चीस परसेंट का फायदा हो जाए। ठीक है, इस सवाल को कैसे हम कर पाएंगे, इसका आंसर आपको करने हैं। ठीक है, ये समझ में आ गया। इस सवाल को कैसे करेंगे, एक आदमी के पास पच्चीस रुपये प्रति लीटर वाला रसायन है, पच्चीस रुपया प्रति लीटर वाला क्या है, रसायन है उसके पास, और उसने जो है पच्चीस रुपये वाला रसायन है और उसने जो है किस अनुपात में पानी को मिलाया जाए कि ताकि मिश्रण को बीस रुपये बेचने पर भी उसे जो है कितने परसेंट का लाभ हो, पच्चीस परसेंट का लाभ हो। तो ध्यान से देखिए, इस सवाल को जो है हम दो तरीकों से कर सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका हम आपको समझा रहे हैं, ध्यान से समझिए। आप जो है क्या कर लीजिए, इस क्वेश्चन को दो तरीकों से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, दोनों तरीका। पहला बेसिक फंडा देख लीजिए, बेसिक तरीका क्या है, पहला बेसिक तरीका देखिए ध्यान से। हमने मान लिया कि हमारे पास जो है पच्चीस रुपया लीटर वाला जो है, पच्चीस रुपये वाला जो है, पच्चीस रुपये वाला एक्स लीटर है हमारे पास रसायन, एक्स लीटर है। ठीक है, अब हमें जो है क्या करना है, हमारे पास मान लेते हैं कि हम जो है वाई लीटर इसमें पानी मिला रहे हैं, तो जो मिश्रण बन जाएगा, जो मिक्सचर बनेगा, इसका जो रेट हो जाएगा ये हो जाएगा पच्चीस एक्स रुपया हमारे पास सीपी। ठीक है, अब जो होगा हम जो है इसमें क्या मिलाएंगे, वाई लीटर हमारे पास यदि पानी है, वाई लीटर पानी मिला रहे हैं, तो अब जो मिश्रण बनेगा एक्स प्लस वाई लीटर हो जाएगा, और इसको हम बेचना है हमें बीस रुपये के हिसाब से, तो बीस रुपया पर लीटर यदि बेचेंगे तो इसका दाम बन जाएगा बीस एक्स प्लस वाई रुपया टोटल हो जाएगा। ठीक है, ये पच्चीस एक्स रुपया टोटल है और ये आपका बीस पोस्ट में एक्स प्लस वाई रुपया पर लीटर है। अब बीस रुपया बेच रहे हैं तो भी जो है बेचने पर पच्चीस परसेंट का लाभ हो जा रहा है। कितने का लाभ हो जा रहा है, पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा है। तो पच्चीस परसेंट का मतलब कितना, यानी ये हमारा सीपी था, हमने खरीद कर आए, इसमें पानी मिला दिया तो फ़ायदा होगा। तो फ़ायदा इसका मतलब पच्चीस एक्स का हमें पच्चीस का परसेंटेज यानी ट्वेंटी फाइव का जो है फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, वन अपान फोर होता है, और जब प्रॉफिट होगा तो इसमें ऐड कर लेंगे, इसका मतलब फाइव अपान फोर में बेचा जाएगा, तो फाइव अपान फोर यहाँ पर, और यही इक्वल टू हो जाएगा ट्वेंटी एक्स प्लस वाई के बराबर। ठीक है, फाइव से पाँचों के बीस, ये आपका चार से ये चार को इधर गुणा कर ले तो ये पच्चीस एक्स इक्वल टू पच्चीस एक्स इक्वल टू चार चौके सोलह एक्स और फिर ये आपका सोलह वाई, ये सोलह एक्स इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा आपका nine x equal to sixteen y, तो x ratio y equal to sixteen ratio nine आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोलह रेशियो नौ, आपका बी ऑप्शन सही है। ये पहला मेथड है। दूसरे मेथड की बात कर ले, ध्यान से मेरी बात समझिएगा। दूसरा कंसेप्ट आपका ट्रिकी कंसेप्ट होगा। देखिए पच्चीस रुपये वाला है और इसको जो है हम क्या करें, पच्चीस रुपये वाला है, ये आपका मिश्रण है, रसायन है, ठीक है ना।
ये आपका केमिकल हम कह सकते हैं केमिकल। और वाटर जो है आपका, वाटर कितने रुपये वाला है भाई, जीरो रुपये वाला है। वाटर कितने रुपये वाला, जीरो रुपये वाला। अब इन दोनों को मिक्सर को मिला के हमें कितने रुपये बेचना है, बीस रुपये बेचना है। तो आप ऐसे जो है इन दोनों को घटा लीजिए, पच्चीस से बीस माइनस होगा, ये हो जाएगा आपका पाँच, और पच्चीस से सॉरी ये आपका जो है सिक्सटीन कैसे आ जाएगा, बीस रुपये प्रति लीटर के हिसाब से बेचना है। तो हम मान लेते हैं ये मिक्सर हमें सेलिंग, ये सीपी ही चाहिए, हमें क्या चाहिए इसमें, सीपी चाहिए, और बीस रुपया तो ये आपका एसपी है, ठीक है ना। हमें सीपी चाहिए तो मान लेते हैं हमारे पास सीपी एक रुपया था, एक रुपया वाला था, मिक्सर करने के बाद एक रुपया हुआ, और इस एक्स से वो पच्चीस परसेंट का लाभ लेता है, यानी कि पाँच बट्टा चार बनाएगा तभी बीस रुपया बन जाएगा। तो पाँचों के बीस, x is equal to sixteen, यानी दोनों का मिश्रण का जो क्रय मूल्य है वो सोलह रुपया हो जाएगा। पच्चीस रुपये के बजाय अब हो गया सोलह रुपया हमारा मिश्रण का सीपी। अब पच्चीस से सोलह माइनस होगा तो ये हो जाएगा आपका नाइन और ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन, तो राइट आंसर हो जाएगा सोलह रेशियो नौ, आपका sixteen ratio nine, hundred percent answer confirm हो जाएगा। ये आपका नाइन था, सिक्सटीन रेशियो आपका नाइन रिजल्ट आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी सही है। अगले क्वेश्चन की बात कर ले। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ए तथा बी ने एक बुटीक की शुरुआत की, यानी कि कोई बिजनेस किया, इन्वेस्ट किया, उसमें पैंतीस हज़ार रुपया तथा छप्पन हज़ार रुपये की पूंजी के निवेश करते हैं, ठीक है। ए तथा बी ने एक बुटीक की शुरुआत की जिसमें पैंतीस हज़ार तथा छप्पन हज़ार रुपये पूंजी निवेश करते हैं। इनका जो रेशियो आएगा थर्टी फाइव रेशियो फिफ्टी सिक्स, तो आप सात पाँच पैंतीस, सात आठ छप्पन, पाँच रेशियो आठ का अनुपात बना। ए ने पैंतालीस हज़ार रुपये का लाभ कमाया है, तो ए फाइव हमारे हिसाब से कमा रहा है, तो फाइव यूनिट का मतलब फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो एक का मतलब अब जो हो जाएगा नाइन थाउजेंड। तो आपसे कहा कि व्यापार में कुल कितना लाभ हुआ, तो आठ पाँच तेरह हुआ लाभ, तो थर्टीन का मतलब नाइन, थर्टीन इंटू नाइन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा वन वन सेवन, तेरह नवा एक सौ सत्रह और तीन जीरो हो जाएगा, तो एक लाख सत्रह हज़ार का टोटल फायदा हुआ है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आप कभी भी इस तरीके का सवाल जो है आप रेशियो मेथड से ही करेंगे, इनकी रेशियो अनुपात निकालेंगे और उसके बाद जो है सवालों को सॉल्व करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि 800 चॉकलेट यानी 800 चॉकलेट एक कक्षा के विद्यार्थियों में बांटी गई। यदि प्रत्येक छात्र को कक्षा में छात्रों की संख्या की दोगुनी चॉकलेट मिलती है, यानी कि यदि x छात्र है तो एक छात्र को दो एक्स चॉकलेट मिलेगा, तो हमारे पास 10 छात्र है तो एक को 20 छात्र 20 चॉकलेट मिलेगा। तो इस तरीके से x into two x equal to eight hundred chocolate है, तो टू से हमने कटा दिया, ये फोर हंड्रेड हो जाएगा, तो x square is equal to four hundred, x is equal to कितना ट्वेंटी आ जाएगा। आप स्क्वायर रूट फोर हंड्रेड का निकाल दोगे तो x इक्वल टू ट्वेंटी, इसका मतलब कितने छात्र हैं, बीस छात्र हैं, और एक सौ कितना मिलेगा, छात्र बीस है और एक छात्र को इसके डबल मिलते हैं, यानी बीस छात्र हैं तो बीस का डबल चालीस मिलेगा। तो आप देखिए चार दूनी आठ सौ हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका डी ऑप्शन सही था, बीस।
अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि चीनी के मूल्यों में 20 प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो चीनी की खपत को कितना प्रतिशत कम करना होगा ताकि चीनी पर खर्च अपरिवर्तित रहे। ऐसे सवाल के लिए आप ट्रिक याद रखिए, hundred x upon hundred plus minus x. ये वृद्धि कह रहा है तो आप प्लस रखोगे, यदि कमी कहता है तो आप माइनस रखते हैं। बस यही से आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा। हंड्रेड एक्स यानी कि यहाँ पर आपको परसेंटेज बीस और यहाँ पर आपको प्लस रखना है हंड्रेड प्लस बीस, यानी कि ये हो जाएगा hundred into twenty upon one twenty, zero से जीरो खत्म, दो से ये बारह खत्म, छः, और फिर इसको लिख सकते हैं हम पचास बटे तीन, पचास बटे तीन को लिख सकते हैं सोलह सही दो बटे तीन परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो। उम्मीद करते हैं ये समझ में आ गया होगा। अच्छा, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, यदि 20 परसेंट है तो 20 परसेंट का फ्रैक्शन कितना होता है भाई, ये कितने का फ्रैक्शन होता है, 20 परसेंट का फ्रैक्शन यानी कि भिन्न जो है 20 परसेंट का भिन्न होता है आपका एक बटे पाँच, एक बटे पाँच। अब ये वृद्धि हो रहा है तो आपको कमी वाला चाहिए, कमी वाला चाहिए, यानी 20 परसेंट से पहले जब ऊपर जाएंगे तो ये वृद्धि वाला है, इसके बाद जाएंगे तो आपको कमी होगा, एक बटा पाँच के बदले एक बटा छः कर लीजिए तो ये आएगा सोलह से दो बटा तीन, आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर का सी सही है। बीस परसेंट आपने जो है ग्राफ कर लीजिए, ठीक है। और यदि पच्चीस परसेंट की बात करें तो पच्चीस परसेंट का होता है वन अपन फोर, तो वन अपन फोर बड़ा है, वन अपन फाइव छोटा है, उससे छोटा वन अपन सिक्स है। तो कमी की बात की गई है, कमी कितना किया जाए तो नीचे आएंगे और वृद्धि कितना किया जाए तो ऊपर जाएंगे। इस तरीके से आप आंसर कर सकते हो फास्ट। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि पति एवं पत्नी की औसत आयु जिनका चार वर्ष पूर्व विवाह हुआ था, विवाह के समय पच्चीस वर्ष थी, विवाह के समय इनकी एज क्या है, पच्चीस वर्ष है। इसका मतलब जो है ध्यान से देखिए, पति पति पत्नी एवं पुत्री की औसत आयु बीस वर्ष, यानी कि पति पत्नी पति और पत्नी प्लस पुत्र। आज के डेट में क्या है, ये लोग 20 वर्ष के औसत आयु है, यानी बीस तेईस साठ वर्ष के टोटल है, साठ वर्ष के टोटल है। अब विवाह के समय, विवाह के समय यानी कि इनकी और इसके विवाह के समय जो है ध्यान से देखिए, विवाह के समय जो इनका एवरेज है वो 25 वर्ष है, विवाह के समय इनका 25 वर्ष है। तो इसका मतलब पति प्लस पत्नी, पति और पत्नी की जो आज की विवाह के समय की जो एज है वो है 25 का डबल 50, और ये चार वर्ष पहले विवाह हुआ था, चार वर्ष पहले, तो आज यानी कि वर्तमान में इनकी जो एज होगी, वर्तमान में जो होगी 50 प्लस चार और चार दोनों लोग मिलके बढ़ेंगे आठ, यानी कि 58 है। आज के डेट में इनकी दोनों की एज 58 है, पति और पत्नी की 58 प्लस 58 और प्लस ये आप उसका पुत्र है और is equal to sixty, तो पुत्र is equal to क्या हो जाएगा 60 माइनस फिफ्टी एट, ये हो जाएगा आपका टू, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, इसमें कोई जो है हवाई क्वेश्चन नहीं।
अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है 0.83 डिवाइड 7.5 और ये आपका यहाँ पर बार दिखाया गया है, ठीक है ना। तो आपको ऐसे सॉल्व करना होगा, 0.83 दिया है, इसको आप सॉल्व कैसे करोगे, ध्यान से मेरी बात समझिए। आप सॉल्व ऐसे करोगे कि 83 माइनस एट अपान नाइन ज़ीरो, इसको ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। डिवाइड का साइन दिया है, 75 है तो हम सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव है तो 75 अपान टेन लिख सकते हैं, ठीक है। नीचे की तरफ बढ़े, फिर आपका यहाँ पे दिया है 2 पॉइंट, तो इसको लिख ले 2 प्लस, ठीक है, 3 2 1 माइनस, जिस पे बार नहीं होता उसको माइनस किया जाता है तो 3 को माइनस करेंगे, और नीचे जिस पे बार इस साइड से चलेंगे आप राइट साइड से तो 9 हो जाएगा, फिर 9 होगा, और 3 पे बार नहीं है तो 9 9 0 और माइनस। फिर यहाँ पे चले हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं 98 और दोनों पे बार है तो अब तो घटेगा नहीं, अपॉन 9 9 और ये पॉइंट ज़ीरो था इसके लिए ज़ीरो लिखेंगे क्योंकि 98 पे जो है बार है, दोनों पे बार है, इसलिए जो है ये लिखा जाए। उसके आगे हम बढ़े तो यहाँ पर हो जाएगा 83 से 8 माइनस करेंगे तो 13 में से 8 घटेगा, यहाँ पर जो है 13 में से 8 माइनस होगा 5 हो जाएगा और ये आपका 7 हो जाएगा, seven upon seventy five upon ninety और ये डिवाइड का साइन है तो इंटू में बदलेंगे तो 10 ऊपर 75 नीचे, ये हो जाएगा। उसके बाद नीचे की बात करें तो नीचे देखिए 990 ये दोनों सेम है तो 321 से 3 माइनस करेंगे 318 हो जाएगा। तो आप एक बार लिख ही लो, दो प्लस तीन सौ अट्ठारह बटे में नौ सौ नब्बे और माइनस ये अंठानवे बटे में नौ सौ नब्बे, ठीक है, ये चीज़ हो गई। उसके बाद देखिए यहाँ पे 0 से 0 कटा देंगे और 75 से 75 कटा देंगे, यानी one upon nine, one upon nine और फिर नीचे है आपका टू प्लस टू प्लस, अब तीन सौ अठारह अंठानवे डायरेक्ट घटा लेंगे क्योंकि नौ सौ नब्बे और नौ सौ नब्बे दोनों का बराबर है, तो तीन सौ अठारह आठ में से आठ घटेगा ज़ीरो हो जाएगा और ग्यारह में से नौ घटेगा दो हो जाएगा और तीन में से एक घटा दिए तो ये दो, दो सौ बीस बटा नौ सौ नब्बे, एक जीरो से एक जीरो ख़त्म हो जाएगा। ये आपका ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह नवा निन्यानवे, यानी कि वन अपान नाइन अपान ये आपका two plus two by nine हुआ, ठीक है, ये समझ में आया। अब देखिए वन अपान नाइन और अपान नौ दूनी अठारह और दो बीस बटे में नाइन, नाइन से नाइन खत्म हो जाएगा तो ये आपको मिल जाएगा one upon twenty. One upon twenty को हम लिख सकते हैं zero upon zero five, zero point zero five आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आप एक में बीस से भाग कर लोगे आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो। उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। बात करते हैं हम अगले सवाल की, तो अगला ये आपका जो है बार ग्राफ पे सवाल है, ध्यान से पढ़िए, इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और बहुत आसान क्वेश्चन होता है ये।
कैसे सॉल्व कर पाएंगे? निम्नलिखित ग्राफ में एक फैक्ट्री द्वारा वर्ष 2009 से 2014 तक वाहन के दो प्रकार दिए गए हैं, ठीक है। अब इसमें आपको क्या बताना है, इसके सीधे सीधे हम सवालों पे चलते हैं। 2010 से 2011 तक टाइप क्यू वाहनों के उत्पादन में लगभग कितने प्रतिशत कमी आई है, ठीक है ना। क्यू क्यू की बात करें तो ये आपका बिंदी वाला है, ये क्यू 2010 से 2011, तो 10 में आपका 150 है और 11 में 125 हो जा रहा है, कितने का डिफरेंट आया, 25 का कमी हो गई, तो 25 बटे में 150 और गुणे 100, ये इतने परसेंट की कमी हो जाएगी। बस इसको सॉल्व कर लेना, एक जीरो से एक जीरो खत्म, पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच तेई पंद्रह और पच्चीस बटे तीन को हम लिख सकते हैं कितना, बारह दशमलव पाँच, कितना लिख सकते हैं, सॉरी पच्चीस बटे तीन को हम लिख सकते हैं सूरत, ये आपका जो है यहाँ पे पाँच से हमने जो है या डायरेक्ट फिफ्टी से ही कटा सकते हैं। अब ट्वेंटी फाइव अपान थ्री को हम लिख सकते हैं तीन बटे चौबीस, तीन बटे चौबीस, आठ सही एक बटा तीन लिख सकते हो, आठ सही एक बटा तीन, आठ सही एक बटे तीन, या डायरेक्ट आप जो है इसे भाग कर लो तो एट पॉइंट जो है आपका यहाँ से आपको जो है क्या मिल सकता है, sorry twenty five upon one upon hundred, ठीक है। उसके बाद जो है पच, आप जो है फिफ्टी से कटा लिया हमने, चलिए एक बार इसे और देखते हैं। ट्वेंटी फाइव डिफरेंट आया था, वन फिफ्टी बेस होगा और हंड्रेड परसेंट, बस इसी को सॉल्व करना है भाई। पचास दूनी का सौ और पचास दिए डेढ़ सौ, तो ये हो जाएगा पच्चीस दूनी पचास, सॉरी यहाँ पे हम लोग नहीं कर रहे थे, पचास बटे तीन और पचास बटे तीन को लिखते हैं सोलह सही दो बटे तीन, यानी कि सोलह दशमलव तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन की बात कर ले। अगला क्वेश्चन है आपके सामने इसी ग्राफ पे क्या है कि वर्षों में टाइप पी वाहनों के कुल उत्पादन, टाइप पी वाहनों के कुल उत्पादन, तो पी के सभी क्रॉस वाले को सबको जोड़ लेना है और फिर टाइप क्यू के वाहनों के कुल उत्पादन का अनुपात बताना है। तो आप देखिए पी को ऐड करोगे, पी को ऐड करोगे तो आपका आएगा, पी को ऐड करेंगे तो आपका आएगा 1200 और क्यू को ऐड करेंगे तो ये आएगा आपका एक हज़ार पचहत्तर, तो 1200 और एक हज़ार पच सॉरी एक हज़ार पच्चीस आएगा, वन जीरो टू फाइव आएगा। तो आप बारह सौ बटे एक हज़ार पच्चीस को भाग कर लो, यहीं पे आपका आंसर आ जाएगा। इससे हम जो है इसको पच्चीस से भी कटा सकते हैं, ठीक है ना। तो ये डायरेक्ट हम लिख दे रहे हैं यहाँ पर, आप घटा के देख लीजिएगा, forty eight by forty one इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर है। आप डिवाइड करके इसको कटा लीजिएगा, बिल्कुल आपको आएगा ये। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने इसी पे 2010 में टाइप क्यू के उत्पादन वाहनों का उत्पादन 2014 में पी टाइप के उत्पादन का कितना प्रतिशत था। तो 2010 में क्यू, 2010 में क्यू 150 है, 2010 में क्यू 150 है और 2014 में पी, 2014 में पी आपका जो है क्या है, 2014 में पी 275 है।
2014 में पी 275 है और 150 है, के उत्पादन का कितना प्रतिशत था? 2014 में टाइप पी के उत्पादन के यानी 275 का कितना परसेंट 150 होगा, तो 150 ऊपर लिखेंगे, 275 नीचे लिखेंगे और परसेंटेज पूछा है तो 100% ये आप लिखकर जो है निकाल दीजिए। बिल्कुल यहाँ से जो है आपका आंसर 100% आ जाएगा। इसका आंसर जो है 150 और 275, 150 और 275 आप इसको चाहे तो बिल्कुल आसानी से सवालों को सॉल्व कर लेंगे। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ जाएगा, 54.5% इसका राइट आंसर आएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि दिए गए कितने वर्षों में कंपनी की टाइप पी वाहनों का कुल उत्पादन वर्षों में दिए गए वर्षों में टाइप के वाहनों के औसत उत्पादन से कितना अधिक था। तो अभी हमने देखा पी का जो है ऐड किया था हमने तो 1200 आया था, 1200 का एवरेज निकाल ले, 6 से भाग करें क्योंकि 6 वर्ष है, ठीक है ना, 6 से भाग करेंगे तो 200। अब 200 से अधिक वाले कितने दिखाई दे रहे हैं, 200 से अधिक वाले पी में हमें देखना है, तो 200 से अधिक वाले 1 2 3, 1 2 3 पी वाले में दिखाई दे रहे हैं, 1 2 3, ठीक है ना भाई। 200 से अधिक वाले 200 आया तो 200 से अधिक वाले हमें कितने दिखाई दे रहे हैं, 225 दिखाई दे रहे हैं, 275, 275 और 200 भी। एवरेज कंपनी वाहनों का उत्पादन दिए गए वर्षों में कितने दिखाई दे रहे हैं, तो ये हमें दिखाई दे रहे हैं 200 से अधिक 4, यानी कि 200, 200 से अधिक उत्पादन औसत उत्पादन से कितना अधिक था, तो 4 ऐसे जो है 200 से अधिक दिखाई दे रहे हैं। तो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट, डी आपका राइट आंसर है, ठीक है ना। 200 को लेकर काउंट किया जाए तो आपके जो हो जाएंगे डी ऑप्शन। यदि 200 को छोड़ के दिया जाए एवरेज से अधिक, इस टाइप के वाहनों के औसत उत्पादन से कितना अधिक था, तो 225, 275, 275, 275, 275, यानी कि जो है 3 जो है ऐसे हो जाएंगे 200 को छोड़ के काउंट करेंगे तो। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए। और इस क्वेश्चन में आपको बताया गया कि वर्ष 2009 और 2011, 2009 और 2011, 9 का ये है और पी में तो 100 और 100, सॉरी 2009 और 2011 तो 100 और 2011 का 200, यानी 2011 में पी का हो जाएगा 300, 300 हो जाएगा। 2009 से 2011 में 300 हो जाएगा। और उसके बाद फिर अगला 2010 की बात करें तो 2010 और 14, 2010 का क्यू, क्यू आपका 150 है और 14 का जो आपका 225 है, तो ये हो जाएगा 375। क्यू का जो है हो जाएगा 375। अब आपसे पूछा गया कि कुल, कुल कितने प्रतिशत था का 2010 और 2014 में टाइप क्यू के कुल उत्पादन का कितने प्रतिशत था, इसका मतलब 300 बटे में 375 और फिर इंटू हंड्रेड परसेंट, इसको भी सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा आपका 80%, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये थे आपके क्वेश्चन।
ठीक है, उम्मीद करते हैं ये लेक्चर आपको बहुत ही हेल्प किया होगा, बहुत ही हेल्प करेगा। तो प्लीज़ आप हमारे इस Exam Trainer YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। और ऐसे ही वीडियो आपको आपके सामने हम लेकर आते रहेंगे। इसके अलावा आपको रीजनिंग की भी क्लासेस मिलेंगी, तो प्लीज़ आप हमारे इस Exam Trainer से ज़रूर जुड़िए। तो आज की क्लास को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे हम आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।
Audio Jungle. Audio Jungle.